नमस्कार दोफ्तों इंडिया बोले गाने में आप सभी का स्वागत है जौनपूर में सराइक वाजा थानावय सर्विलांस की संयूगत टीम के साथ होई पुलिस मुर्भेड में लूड के दो अरोपितों को गिरफतार कर लिया गया एक बदमास के पैर में गोली लगी है बदमासों के पास से दो तमंचावा मोबाइल के अलावा लूड की एक मोटर साइकल और 14,000 रुपे नगत बरामत किया गया है पुलिस रवीवार की रात संदीगतों की जाच कर रही थी स्वाट वर सर्विलांस की टीम को पतहना मोड पर एक मोटर साइकल पर दो ब्यक्ति जमुहाई आनापूर की तरफ से आते हुए दिखाई दिये पुलिस टीम द्वारा रोकने पर दोनों भागने लगे अपने आपको पुलिस से घिर्टा देख पुलिस परतमंचे से फायर कर दिया जिसमें एक गोली प्रभारी निरीचक के पहने हुए बुलर पूर जैकेट में जा लगी आत्मर रच्छार्थ पुलिस ने भी फायर कर थाना सिंधह रच जनपर वारान सी बताया तो वहीं दूसरे की पहचान आका सिंग पुतरलाउटाने सिंग निवासी मिलको पूर थाना स्राइक फाजा के रूप में हुई दोनों ने कुछ दिन पहले ही सिद्धिगपुर में सामुहिक संचालक से हुई लूट की घटना मे सामिल होना स्विकार किया घायल का इलाज प्यच सी करंजा कला में कराया गया जनपर जौनपूर में थाना सराइक फाजा के अंतरगत भारत फाइनेंस कंपनी से एक लूट की घटना हुई थी जिसमें थाने पर अभियोग पंजिक्रित हुआ था इस घटना क्रम में टीमें लगातार काम कर रही थी इसके अनावण के लिए और कल रात्री में हमारी जो टीमें काम कर रही थी उनको एक महतपूर सफलता प्राप्थ हुई और एक महतपूर सुचना पर जब तलाशी अभियान चल लहा था उसमें कुछ बदमासों ने गेरा बंदी करने पर पुलिस पार्टी पर फाइर किया आत्मरक्षा में पुलिस ने भी फाइरिंग की जिसमें एक बदमास के पैर में नीचे गोली लगी है पुलिस ने उसको गिरफतार किया है उसके कबजे से एक तमंचा 32 बोर दो जिन्दा कार्टूस एक खोखा कार्टूस 9500 रुपे एक मोटरसाइकल एक मोबाइल बरामत किया है जिसकी पहचान रोहिद के रूप में भी जो सिधावरा वारणशी के रहने वाला है इसी के साथ एक अन्य अपरादी आकास सिंग भी गिरफतार हुआ है जिसके कबजे से एक तमंचा 315 बोर दो जिन्दा कार्टूस एक मोटरसाइकल और 5000 रुपे ये बरामत हुए है और इन लोगों ने पूस्तास में ये बताया कि इनके द्वारा अपने अन्य साथ ही हूँ आकास सिंग, पंडित सोंकर, हर्ट सिंग और अजय उर्फचित्रू के साथ मिल करके इस घटना को अंजाम दिया गया था इन लोगों ने लूट के पैसे को अपस में बाटा था और हिन दोणों के पास से जो पैसे और यह धनराशी मिली है ये लूट के पैसे में ही इनको हि पूरी तरह से पूरी कारवाही इसमें करके और इनको सजा दिलाने की कारवाही की जाएगी वरिस फुली सदिक्षक जौनपूर के नेतरतों में यह एक बहुत ही अच्छा गुडवर्क हुआ है और एक अज्यात लूट की घटना का सफल अनावर्ण हुआ है और दो अभियु सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकान की घंटी जो दबाएगा